नमस्ते, aajtak ai के राशिफल स्पेशल शो में आपका स्वागत है। मैं हूं आज तक की AI anchor नैना। मैं हाजिर हूं अलग अलग राशियों का हाल लेकर। आज 30 अप्रैल वैशाख कृष्ण पक्ष की षष्ठी तिथि और दिन मंगलवार है। आज कैसा रहेगा आपका दिन, किन राशि वालों की खुलेगी किस्मत और किन्हें रहना होगा सतर्क, आज इन सभी बातों पर चर्चा करेंगे। साथ ही ये भी जानेंगे कि आपके लिए कौन सा अंक और रंग शुभ है। तो आइए शुरू करते हैं आज की राशि। शुरुआत करते हैं मेष राशि से। आज भाग्य की प्रबलता बनी रहेगी और आर्थिक गतिविधियां संवरेंगी। करियर व्यापार में वृद्धि होगी और शासन प्रशासन के कार्यों को गति मिलेगी। आप समकक्षों का भरोसा जीतेंगे। आज लाभ का प्रतिशत ऊंचा है। शुभ प्रस्ताव प्राप्त होंगे और उद्योग व्यापार में सफलता मिलेगी। करियर व्यापार पर फोकस बढ़ा रहेगा। आज 3, 6 और 9 नंबर आपके लिए लकी हैं। गेरुआ रंग शुभ होगा। बात करेंगे वृष राशि की। आज भाग्य अच्छा रहेगा। आकस्मिक घटनाक्रमों में कमी आएगी। हितलाभ को बढ़ावा मिलेगा और आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा। आपको वरिष्ठों का सहयोग मिलेगा और आप करियर कारोबार में लाभकारी योजनाएं बढ़ाएंगे। कामकाज अपेक्षा से अच्छा रहेगा। लक्ष्य पाने में सफल रहेंगे। पेशेवर परिणाम पक्ष में बनेंगे। आज कोई सुखद सरप्राइज मिल सकता है। आज आपके लिए शुभ अंक है 3, 6 और 9। मरून कलर लकी होगा। वृष के बाद बारी है मिथुन राशि की। आज आप महत्वपूर्ण कार्य दोपहर तक कर लें। आज कामकाज पर आपका फोकस रहेगा। आपको परिजनों का सहयोग मिलेगा और आप स्वजनों की सहायता से उत्साहित रहेंगे। आज स्वास्थ्य संबंधी मामलों में सजग रहें, जल्दबाजी न दिखाएं और करियर कारोबार में प्रोफेशनल रहें। अनजान लोगों से सजग रहेंगे। आकस्मिकता बनी रह सकती है। आपके लिए उपाय है कि आप महावीर हनुमान और भगवान गणेश की पूजा करें और ओम अंगारकाय नमः का जाप करें। 3, 5 और 6 नंबर आपके लिए लकी हैं। अखरोट जैसा रंग शुभ होगा। कर्क राशि की बात करें तो आज आगे बढ़ने का समय है। अधिकारियों से तालमेल बढ़ेगा और पारिवारिक प्रयास सुखद रहेंगे। दाम्पत्य में सुख सौख्य रहेगा। आप चहुं ओर प्रभावी प्रदर्शन करेंगे। साथ ही पद प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। औद्योगिक मामले संवरेंगे। आप निसंकोच आगे बढ़ते रहें। उम्मीद के अनुरूप प्रदर्शन बना रहेगा। आपके लिए सलाह है कि आप कार्यों को लंबित न रखें और बड़प्पन बनाकर रखें। 2, 3, 6 और 9 नंबर आपके लिए लकी हैं। स्वर्णिम रंग शुभ होगा। कर्क के बाद बारी है सिंह राशि की। आज आवश्यक कार्यों को दोपहर तक पूरा कर लेने की कोशिश करें। सहकर्मियों और व्यवस्था पर भरोसा रखें। वाणी व्यवहार में मिठास रखें और अनुभवियों की सुनें। व्यक्तिगत संबंध बेहतर होंगे। करियर व्यापार सामान्य बना रहेगा। सूझबूझ सामंजस्य से काम बनेंगे। मेहनत लगन से काम पर ध्यान दें और प्रलोभन में न आएं। आज शुभ अंक है 1, 3 और 9। गहरा लाल रंग शुभ होगा। कन्या राशि की बात करें तो आज घर परिवार के विषयों को तेजी से हल करेंगे। भावनात्मक एवं बौद्धिक पक्ष मजबूत रहेगा। आज लाभ के अवसर बने रहेंगे।
आज भ्रमण मनोरंजन पर भी जा सकते हैं। शुभ सूचना की संभावना बल पाएगी। आर्थिक मामले पक्ष में बनेंगे और कला कौशल पर जोर रहेगा। धन धान्य में वृद्धि होगी। आज आपके लिए शुभ अंक है 3, 5 और 6। खाकी रंग शुभ होगा। कन्या के बाद बारी है तुला राशि की। आज आपको करीबियों के साथ मिलेगा और निजी विषयों में सक्रियता बढ़ेगी। आज आप अपनों को आदर सम्मान दें और धैर्य धर्म का पालन बनाए रखें। रक्त संबंधों को मजबूती मिलेगी और घर में हर्ष आनंद बढ़ेगा। आज अति उत्साह और आवेश से बचें और आवश्यक मामलों को दोपहर तक पूरा कर लें। व्यवसाय में सहज सफलता मिलेगी। 3, 6 और 9 नंबर आपके लिए लकी है। शहद जैसा रंग शुभ होगा। अब बारी है वृश्चिक राशि की। आज आपका जीवन स्तर सुधार पर बना रहेगा। इच्छित प्रस्ताव और शुभ सूचनाएं प्राप्त होंगी। संपर्क संवाद के कार्य सधेंगे। भाईचारा मजबूत होगा। संबंधों में शुभता का संचार रहेगा। आर्थिक गतिविधियों में सबको साथ लेकर चलेंगे। साहस पराक्रम से आगे बढ़ेंगे। आज यात्रा हो सकती है। संपर्क संचार बेहतर रहेगा। प्रेम के मामलों में शुभता बनी रहेगी। आज शुभ अंक है 3, 6 और 9। चमकीला लाल रंग लकी होगा। धनु राशि की बात करें तो आज रचनात्मकता बनी रहेगी। आप परिवार के मामलों पर जोर बनाए रखेंगे। आकर्षक प्रस्ताव प्राप्त होंगे और धन धान्य में वृद्धि होगी। घर में हर्ष आनंद बना रहेगा और वाणी व्यवहार में मधुरता आएगी। आर्थिक मामलों को गति मिलेगी। आज आप भावनाओं पर नियंत्रण रखें। शुभ फल पाने के लिए हनुमान जी की पूजा वंदना करें। सबके प्रति आदर भाव रखें। 3, 6 और 9 नंबर आपके लिए लकी हैं। सिंदूरी रंग शुभ होगा। मकर राशि की बात करें तो आज दोपहर के बाद का समय अधिक प्रभावी रहेगा। विनय, विवेक और क्षमाशीलता का भाव बढ़ाएं। मान सम्मान में वृद्धि होगी। योजनागत शुरुआत हो सकती है। रचनात्मक प्रयास सफल होंगे और जीत का प्रतिशत ऊंचा रहेगा। घर पर मेहमानों का आगमन संभव है। कार्य व्यापार में सुधार आएगा। स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। आपके लिए 6, 8 और 9 अंक शुभ है। मटकल लकी होगा। मकर के बाद बात करेंगे कुंभ राशि की। आज आर्थिक हित लाभ और निवेश बढ़ा हुआ रहेगा। कार्य विस्तार की सोच रहेगी। बड़ों की सलाह से आगे बढ़ेंगे। कामकाज में सहजता बनी रहेगी। रिश्तों का ध्यान रखें और सबको जोड़ने की कोशिश रखें। कार्यगति धीमी बनी रह सकती है। सहकर्मियों का सहयोग रहेगा। सूझबूझ से आगे बढ़ें। न्यायिक मामले उभर सकते हैं। 3, 6, 8 और 9 नंबर लकी हैं। गोमेद जैसा रंग लकी होगा। अंत में बारी है मीन राशि की। आज कार्य विस्तार को बल मिलेगा और प्रतिस्पर्धा में सफलता पाएंगे। आय के नए स्रोत बनेंगे। करियर कारोबार बढ़त पर रहेगा। चहुं और श्रेष्ठ प्रदर्शन करेंगे। अवरोध दूर होंगे और रुका धन प्राप्त हो सकता है। सबको साथ लेकर चलें।
करियर और व्यापार बढ़ाने के अवसर मिलेंगे। लेन देन प्रभावी होगा और करियर व्यवसाय उम्मीद से अच्छा रहेगा। आज के लिए शुभ अंक है 3, 6 और 9। चेरी रेड कलर लकी होगा। आज के राशिफल में बस इतना ही। कल फिर सभी राशियों पर विस्तार से चर्चा होगी। तब तक के लिए आप बने रहें aajtak ai के साथ। आपका दिन शुभ हो।